हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप यहाँ पे देखेंगे आपको दो पैटर्न नजर आ रहे हैं। मैंने आपको चार पैटर्न्स बताए हुए हैं। ट्रायंगल वाले पैटर्न आपको बताए गए हैं, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न आपको बताया गया है और पैरेलल लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न आपको बताया गया है। पहला जो ये पैटर्न है ये आपको ये दिखाई दे रहा है। दूसरा ये वाला जो पैटर्न है आपको ये वाला दिखाई दे रहा है। अभी हम इसका डिटेल में एनालिसिस करेंगे, कल को हमें इससे किस तरीके से मदद मिलेगी उसका भी डिस्कशन करेंगे, इसलिए वीडियो में बने रहिए। इसके बाद हम एक और पैटर्न डिस्कस करेंगे जो कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये हमारी किस तरीके से हेल्प करेगा उसे भी यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि निफ्टी 50 के एनालिसिस की वीडियो आपको प्रोवाइड की जा चुकी है, जो कि आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ डिस्कशन होने वाला है bank nifty के बारे में। तो आइए इन पैटर्न्स की बात करते हैं। तो सबसे पहले पैटर्न तो आपको ये वाला दिखाई दिया, साथ ही साथ मैंने ये भी बताया था कि मार्केट एक रेजिस्टेंस जोन पे है कल वाली वीडियो में, और यहाँ से आपको एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली, एक गिरावट भी आपको देखने को मिली, और फिर मार्केट वापस गया और इसी जोन पे फिर से रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया और आपको फिर से शार्प सेलिंग यहाँ पे देखने को मिली, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि वन साइडेड मोमेंटम देखने को मिला, अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी मिली। पहली तो अपॉर्चुनिटी आपको यहीं पे मिली थी, दूसरी अपॉर्चुनिटी मार्केट फिर से इसी रेजिस्टेंस जोन पे गया, दूसरी अपॉर्चुनिटी आपको ये मिली, तीसरी अपॉर्चुनिटी इसी रेजिस्टेंस जोन पे जाके मार्केट ने इस पैटर्न को फॉर्म किया और इसका ब्रेकडाउन मिला, तीसरी अपॉर्चुनिटी ये मिली। अगर कोई इन अपॉर्चुनिटी को मार्केट में नहीं पहचान पाया तो कोई बात नहीं, शुरू शुरू में प्रॉब्लम होती है पर बाद में धीरे दिखने लग जाती है, धीरे धीरे प्रैक्टिस से सारी चीजें आपको समझ में आने लग जाएगी। तो फिलहाल हम इस पैटर्न की बात करें, ऊपर हमें रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है साफ साफ, साथ ही साथ यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन भी था, नीचे आप देखेंगे नीचे आपको सपोर्ट दिखाई दे रहा है। और जो तीसरी इंपॉर्टेंट चीज है, ये नैरो भी होता जा रहा है। जितना नैरो होता जाएगा हमारे लिए उतना फायदेमंद है, क्योंकि उतनी ही जल्दी या तो इसके ब्रेकआउट मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे या फिर ब्रेकडाउन मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस है तो पॉसिबिलिटी कम है कि ब्रेकआउट मिल जाए, तो यहाँ पे आपको सीधा सीधा ब्रेकडाउन मिला और आपको एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी मार्केट में देखने को मिली। किस किस ने इस अपॉर्चुनिटी की मदद से पैसा बनाया वो मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा। जिस किसी ने भी इस पैटर्न को देख लिया था, पहचान लिया था, वो भी कमेंट करके जरूर बताएगा। अब कल को हमारा ये वाला जो पैटर्न है, ये वाली हमारा मदद करने वाला है। कैसे? आप यहाँ पे देखेंगे आपको पहले इसी जोन पे सपोर्ट देखने को मिला, फिर इसका ब्रेकडाउन दिया, आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। और हम जानते हैं अगर कोई सपोर्ट जोन है उसका ब्रेकडाउन मिलता है तो वो रेजिस्टेंस में बदल जाता है। पॉसिबिलिटी ये होती है जितना मजबूत वो सपोर्ट है उतने ही मजबूत उसकी रेजिस्टेंस बनने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। हम सेम ही सिचुएशन यहाँ पे देख रहे हैं, आपको एक सपोर्ट दिखाई दे रहा है, ब्रेकडाउन मिला, आपको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है साफ साफ। चलो ये सिचुएशन भी हमें समझ में आ गई।
दूसरा, हमें यहाँ पे पता चल गया एक रेजिस्टेंस जोन बन रहा है। नीचे मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन की रेस्पेक्ट करना शुरू कर दिया और नीचे एक सपोर्ट जोन बना लिया और हमारा एक पैटर्न फॉर्म। अब हमें इंतजार क्या करना है, या तो इसका ब्रेकआउट मिल जाए, प्राइस ऊपर सस्टेन कर जाए, वो आपके लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है, या फिर इसका ब्रेकडाउन मिल जाए, प्राइस नीचे सस्टेन कर जाए, वो आपके लिए सेलिंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। क्लियर क्लियर। अब यहाँ पे खास बात समझने की कोशिश करो, अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिल गया तो डेफिनेटली हमें यह भी पता है कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन है, तो पहला टारगेट हमारे लिए क्या हो जाएगा? पॉसिबिलिटी है मार्केट इस रेजिस्टेंस जोन को अप्रोच करने की कोशिश करेगा अगर ब्रेकआउट मिला तो, या पॉजिटिव मोमेंटम आपको मार्केट में देखने को मिला तो पॉसिबिलिटी है मार्केट। और साथ ही साथ हम यहाँ पे ये भी देखेंगे, यहाँ पे 1 सितंबर का डे हाई भी अचीव होगा, साथ ही साथ जो 30 का डे हाई है आपको ये भी अचीव होता हुआ नजर आएगा। यानी कि डे हाई भी एक रेजिस्टेंस के रूप में काम करते हैं। ये भी मैंने आपको एक वीडियो में डिटेल में समझाया हुआ है, जहां पे हमने डे हाई, डे लो या क्लोजिंग के बारे में डिस्कशन किया था। वहां पे मैंने ये सारी चीजें आपको समझाई थी कि डे हाई का ब्रेकआउट मिले तो क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए या डे लो का ब्रेकडाउन मिले तो क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। ये सारी चीजें मैंने आपको वहां पे समझा रखी है। फिर भी अगर आप इनके बारे में डिटेल्स में वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर ज्यादा लोगों के कमेंट आते हैं तो हम कोशिश करेंगे कि इन पे आपको अलग से फिर से नई वीडियो प्रोवाइड करें। फिलहाल आपको कमेंट करना है अगर आपको डे हाई पे चाहिए या डे लो पे चाहिए। फिलहाल आप यहाँ पे समझो मैं कल के लिए आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा है। अगर ब्रेकआउट मिला, वॉल्यूम अच्छा खासा रहा तो डेफिनेटली कोशिश है मार्केट इस रेजिस्टेंस को अप्रोच करने की कोशिश करेगा। साथ ही साथ 1 सितंबर का यहाँ पे जो डे हाई है उसे भी अप्रोच करने की कोशिश करेगा और वो इसी जोन में है, और 30 का भी डे हाई इसी जोन में है। तो क्लियर है, अगर इसका ब्रेकआउट मिला अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ तो यहां से भी आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती है, पर कंडीशन रहेगी वॉल्यूम अच्छा खासा होना चाहिए। ये तो बात हो गई अगर ब्रेकआउट मिल गया। दूसरा डिस्कशन करते हैं, अगर मान लो आपको इसका ब्रेकडाउन मिल गया और वॉल्यूम अच्छा खासा है, अगर वॉल्यूम नहीं हुआ तो सेलिंग अपॉर्चुनिटी गलती से भी करके मत बैठ जाना, वॉल्यूम पे आपकी खास नजर होनी चाहिए। तो इस कंडीशन में सीधा सीधा आपके लिए जो पहला सपोर्ट बन जाएगा ये 39,000 पे ही पॉसिबिलिटी है पहला सपोर्ट लेने की, या फिर आप ये भी कह सकते हैं पहला टारगेट या मार्केट इसी लेवल को अप्रोच करता हुआ नजर आएगा। अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया फिर जो 1 सितंबर का लो बन रहा है यहां तक आपको मार्केट जाता हुआ नजर आ सकता है, डिपेंडिंग ऑन वॉल्यूम कैसा है। तो यहाँ पे हमने सारी चीजें समझने की कोशिश की। मैं जल्दी जल्दी से रिपीट करता हूँ जिससे कि सारी चीजों को आप समराइज कर सको, समझ सको। मैं समराइज करने की यहाँ पे कोशिश करता हूँ। अगर इसका ब्रेकआउट मिला तो मार्केट इस रेजिस्टेंस को अप्रोच करने की कोशिश करेगा। अगर इस रेजिस्टेंस का भी ब्रेकआउट मिला, वॉल्यूम अच्छा खासा रहा, तो यहाँ पे भी आपके लिए एक एंट्री क्रिएट होती है। अगर मिला आपको इसका ब्रेकडाउन तो मार्केट ने यहाँ पे जो सपोर्ट लिया है इस सपोर्ट लेवल पे मार्केट जाने की पूरी पूरी कोशिश करेगा।
अगर इस सपोर्ट का भी हमें ब्रेकडाउन मिलता है, उस कंडीशन में आप देखेंगे मार्केट हमें यहाँ पे दिखाई देगा, जो फर्स्ट सितंबर का लो यहाँ पे क्रिएट हो रहा है, यहाँ पे मार्केट आपको साफ-साफ दिखाई देगा। यहाँ तक समझ पा रहे हो कि नहीं जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ? चीजें क्लियर है सारी चीजें? आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हम डिस्कशन करते हैं, ये जो आपको नजर आ रहा है ये किस तरीके से हमारी मदद करेगा। मैंने आपको समझाया था अभी कि हमें यहाँ पे एक चीज और नजर आ रही है, अब ये किस तरीके से मदद करने वाला है उसे भी ध्यान से समझ लो। ये 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे ऊपरले वाली लाइन पे फोकस करो, ऊपरले वाली लाइन पे आपको क्या दिखाई दे रहा है? रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। निचले वाली लाइन पे आपको क्या दिखाई दे रहा है? सपोर्ट दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि अगर यहाँ पे हमारा एक पैटर्न भी क्रिएट हो रहा है, ये भी आपको दिखाई दे रहा है, अगर इसका ब्रेकडाउन मिला तो मैंने आपको क्या कहा है कि पहला सपोर्ट ये रहने वाला है, दूसरा सपोर्ट ये रहने वाला है। लेकिन अगर आप ध्यान दोगे ये जो नीचे सपोर्ट लाइन है ये भी सपोर्ट की तरह एक्ट करती हुई नजर आ रही है। यहाँ पे भी सपोर्ट की तरह एक्ट किया, यहाँ पे भी सपोर्ट की तरह एक्ट किया और यहाँ पे भी सपोर्ट की तरह एक्ट किया। तो पॉसिबिलिटी अगर मार्केट इसका भी ब्रेकडाउन दे देता है तो इस ट्रेंड लाइन पे मार्केट सपोर्ट ले, अगर मार्केट इसी रूल को फॉलो करते हुए आ रहा है तो। इसीलिए आपकी इस ट्रेंड लाइन पे खास नजर होनी चाहिए। अब दूसरी चीज समझो, मान लो मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया और ये सपोर्ट जोन हमें दिखाई दे रहा है 39,000 पे एक, मान लो मार्केट यहीं पे ही सपोर्ट लेके रिवर्स हो गया, तो रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटी कहां पे है? इस ट्रेंड लाइन पे, क्योंकि ये मार्केट पहले भी यहाँ पे क्या एक्ट करता हुआ आ रहा है, रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ आ रहा है। तो समझ रहे हो ना मैं आप क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ये दोनों ट्रेंड लाइन आपको मार्केट के रेजिस्टेंस और सपोर्ट को समझने में मदद करेगी। अब इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कुछ लोग सिर्फ यही सोच के बैठ जाए कि यहीं पे ही रेजिस्टेंस बनेगा, यहीं पे ही सपोर्ट बनेगा, ऐसा कुछ नहीं होता। 100% कुछ भी परफेक्ट नहीं होता। ये जस्ट एक ऑब्जर्वेशन होता है कि मार्केट में मोमेंटम आ सकता है, देने को इसका ब्रेकआउट भी दे देगा या ब्रेकडाउन भी दे देगा, कुछ भी सिचुएशन हो सकती है। लेकिन हमें यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग का टाइम मिल जाता है कि हम मार्केट के एक मोमेंटम को समझने लग जाए तो हमें कुछ या हाफ क्वांटिटी हम प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, या फिर हमें रिवर्सल नजर आता है तो हम पूरी क्वांटिटी प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, या फिर कुछ एंट्री पॉइंट भी बन सकते हैं अगर हम इसमें बाकी चीजें भी मिक्स करने की कोशिश करें। जैसे यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैंने एक पैटर्न भी मिक्स कर दिया, हमने इस पैटर्न को भी तो यहाँ पे मिक्स किया है, इस वाले पैटर्न की मदद से भी ऑब्जर्वेशन किया है। तो इसलिए आपको चीजों को मिक्स करना सीखना होगा कि आपको बेहतर कहाँ पे रिजल्ट आ रहे हैं। इसलिए मैं कहता हूं कि अलग-अलग टाइम फ्रेम पे आपको मार्केट को देखना चाहिए और अलग-अलग टैब में जो भी पैटर्न्स आपको बताए जाते हैं इन्हें ड्रॉ करके रखना चाहिए। तो यहाँ तक चीजें क्लियर है, समझ में आ गया आपको सारी चीजें।
आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं प्राइस एक्शन की मदद से हमें कहां पे सपोर्ट दिखाई दे रहे हैं, कहां पे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं, इन्हें समझने की कोशिश करो। तो यहां पे आप देखेंगे अगर आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिलता है या फिर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है, दोनों ही केसेस में 39,500 आपके लिए एक रेजिस्टेंस होने वाला है। पहला रेजिस्टेंस जो हम बात कर रहे थे, यहाँ पे आप देखेंगे ट्वेंटी फिफ्थ को भी आप देखेंगे ट्वेंटी फिफ्थ को भी इसी जोन पे मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया है। 19 को भी देखेंगे, 19 को भी मार्केट ने इसी जोन पे सपोर्ट बनाया और यहाँ पे हमारा एक पैटर्न भी क्रिएट हुआ है, एक ट्रायंगल वाला पैटर्न आपको यहाँ पे दिखाई देगा। जब ये आया था तब भी हमने डिस्कस किया था, यहाँ पे आपको ये पैटर्न दिखाई दे रहा है, इसका ब्रेकडाउन मिला, एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिली थी, ये एक इंपॉर्टेंट लेवल था। पहले भी ये एक मजबूत रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट कर चुका और आज के दिन भी अगर आप देखेंगे पहले इसने रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट किया, फिर ब्रेकआउट दिया, फिर सपोर्ट के रूप में एक्ट किया, फिर ब्रेकडाउन दिया, फिर रेजिस्टेंस के रूप में आपको ये एक्ट करता हुआ नजर आया। तो इसलिए हमने पहला रेजिस्टेंस आपके लिए क्या चुना है, 39,500 पे हमने पहला रेजिस्टेंस आपके लिए चुना है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया फिर जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 39,700 पे आपको रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। और ये वही बात है जो मैंने आपको अभी समझाई वीडियो की शुरुआत में। अगर ये पैटर्न का आपको ब्रेकआउट मिला तो पॉसिबिलिटी है मार्केट अपने डे हाई को अचीव करने की कोशिश करेगा या इस रेजिस्टेंस जोन में जाने की कोशिश करेगा, या फिर आप ये भी कह सकते हैं 30 का जो डे हाई है इसे अचीव करने की कोशिश करेगा, ये सेम ही जोन में। तो आपके लिए रेजिस्टेंस क्या निकल के आया, रेजिस्टेंस निकल के आया 39,700। यहां तक चीजें क्लियर होनी चाहिए जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, समझ में आ गया। अब बात करते हैं अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली या फिर फ्लैट ओपन होके मार्केट ने आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, इन दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है ये 39,100 पे आपको इस जोन में सपोर्ट देखने को मिल रहा है। आज के दिन भी मार्केट ने इसी जोन के आसपास सपोर्ट लिया है और 26 को भी ये लेवल काफी इंपॉर्टेंट रहा था एज ए सपोर्ट और एज ए रेजिस्टेंस। 25 को भी देखेंगे एज ए सपोर्ट काफी लेवल इंपॉर्टेंट रहा था। 24 को भी देखेंगे मार्केट ने इसी जोन में रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था और 19 को भी आप देखेंगे जब बड़ी गिरावट आई थी मार्केट ने इसी जोन पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था। तो यहाँ पे जो हमारा पहला सपोर्ट बन के आता है 39,100 पे बन के आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है उसके बाद जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है 38,900 पे आपको यहाँ पे दूसरा सपोर्ट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे 26 को भी मार्केट ने इस जोन में सपोर्ट लिया है, 24 को देखेंगे 24 को भी मार्केट ने इस जोन में रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया है। यहाँ पे आप 19 को भी देखेंगे 19 को भी आपको इसी जोन में मार्केट सपोर्ट लेता हुआ नजर आया है। तो ये तो डिस्कशन कर लिया हमने प्राइस एक्शन की मदद से कहाँ पे हमें सपोर्ट नजर आ रहा है, कहाँ पे हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है। लॉजिक के साथ मैंने आपको सारी चीजें एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। यहाँ तक आपको सारी चीजें समझ में आई। अब हम एक स्टेप आगे बढ़ते हैं और डिस्कशन करते हैं नो ट्रेडिंग जोन का, कहाँ पे हमें ट्रेडिंग नहीं करनी है। यहाँ पे आप देखेंगे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है।
ऊपर लेवल लाइन की बात करेंगे 39,432 दिखाई दे रही है। नीचे लेवल लाइन की बात करेंगे 39,184 दिखाई दे रही है। जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देगा आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए। अगर आपको मिलता है इसका ब्रेकआउट, प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज। वहीं पे अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकडाउन, प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। अब ऊपर की तरफ हमारे क्या लेवल रहेंगे, नीचे की तरफ क्या लेवल रहेंगे, ये हम एक बार पिवट पॉइंट की मदद से भी देख लेते हैं कि पिवट पॉइंट से हमें कहां कहां पे कौन कौन से रेजिस्टेंस और कौन कौन से सपोर्ट दिखाई दे रहे हैं। अगर bank nifty में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम दिखाई देता है, जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 39,486 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, दूसरा रेजिस्टेंस बताने से पहले मैं आपको बता दूं किसी भी तरह का आपके लिए ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें सेकंड रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 39,637 पे नजर आ रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दे दिया फिर जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 39,903 पे आपको दिखाई दे रहा है। वहीं पे बात करें अगर bank nifty में आपको नेगेटिव मोमेंटम देखने के लिए मिलता है, ऐसी स्थिति में जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है 39,058 पे हमें सपोर्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है फिर आप देखेंगे 38,771 पे आपको सपोर्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है फिर आप देखेंगे 38,661 पे आपको अगला सपोर्ट यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। दोस्तों अब एक नजर हम यहाँ पे डाल लेते हैं, ऑप्शन चेन पे भी डाल लेते हैं कि ऑप्शन चेन पे हमें क्या-क्या चीजें दिखाई दे रही है। यहाँ पे 8 सितंबर के हम ऑप्शन चेन सेलेक्ट कर लेते हैं। कॉल की साइड हम देखने वाले हैं रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट को। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 39,500 पे आपको पहला रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, जहां पे आप देखेंगे 11.4 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया उसके बाद जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 40,000 पे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जहां पे आप देखेंगे 12.1 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें सपोर्ट की तो 39,000 पे आपको एक सपोर्ट नजर आ रहा है, जहां पे आप साफ-साफ देख सकते हैं 8.4 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया फिर जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है ये 38,500 पे आपको सपोर्ट दिखाई दे रहा है, जहां पे आपको 6.2 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों उम्मीद है मैंने आपको सारी चीजें समझाने की कोशिश की है लॉजिक के साथ, फिर भी कुछ समझ में नहीं आया तो आपको कमेंट करके बताना है। ज्यादा लोगों की समस्या होगी तो उसे हम अलग से डिस्कस जरूर करेंगे। फिलहाल इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.